सो हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel में। दोस्तों अगर आप भी एक नॉर्मल सा फ़ोन यूज़ कर रहे हैं और आपका जो फ़ोन है इसके डिस्प्ले में आपको fingerprint नहीं दिया गया है, तो दोस्तों ऐसे में आज की वीडियो के अंदर हम आपको आपके फ़ोन की एक ऐसी ज़बरदस्त ट्रिक के बारे में बताने जा रहे हैं जिससे दोस्तों आप अपने किसी भी Android स्मार्टफोन के डिस्प्ले में fingerprint lock लगा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अब आखिर सोच रहे होंगे कि आखिर ये कैसे हो सकता है, क्योंकि इसके लिए तो हमारे फ़ोन में fingerprint सेंसर होना चाहिए। लेकिन दोस्तों आज जो मैं आपको ट्रिक बताने जा रहा हूं, इस ट्रिक को करने के लिए आपको इस वीडियो को एंड तक पूरा देखना होगा। उसके बाद दोस्तों यकीन मानना 100% आप अपने किसी भी Android फ़ोन के डिस्प्ले के अंदर fingerprint lock लगा पाएंगे और दोस्तों आप अपने दोस्तों को ऐसा करके बिल्कुल 100% चौंका सकते हैं। तो चलिए दोस्तों बिना आपका टाइम वेस्ट किए हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि आप कैसे अपने फ़ोन के किसी भी Android फ़ोन के डिस्प्ले पर fingerprint lock लगा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं।
सो दोस्तों अपने फ़ोन के डिस्प्ले पर fingerprint लगाने के लिए आपको सबसे पहले एक छोटा सा काम कर लेना है कि सबसे पहले आप इस बटन को प्रेस करके वीडियो को कर दीजिए लाइक, उसके बाद इस लाल बटन को प्रेस करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही इस Bell icon को प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको कमेंट बॉक्स में जाना है और एक अच्छी सी कमेंट आपको लिख देनी है। आपको कमेंट बॉक्स में लिख देना है नाइस ट्रिक, और इतना करने के बाद दोस्तों आपको सेंड कर देना है। और उसके बाद दोस्तों आप लोग इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि आपके जितने भी दोस्त हैं अपने फ़ोन में इस ट्रिक को यूज़ कर सकें। अब दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको अपना क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है। और दोस्तों क्रोम ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको अपना गूगल ओपन कर लेना है और गूगल ओपन करने के बाद आपको सर्च बार में जाना और सर्च बार में आपको टाइप कर देना fingerprint वॉलपेपर। अब दोस्तों यहाँ पर आप जैसे टाइप करेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे fingerprint वॉलपेपर देखने को मिल जाएंगे। तो आपको कोई भी एक वॉलपेपर जो है डाउनलोड कर लेना है। तो मैंने वॉलपेपर डाउनलोड करके रखा हुआ है। अब उसके बाद दोस्तों आपको अपने फ़ोन में एक छोटी सी एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी। एप्लीकेशन का नाम क्या है, कैसे डाउनलोड करना है, ये हम आपको वीडियो के लास्ट में बता देंगे। अब दोस्तों मैं इस एप्लीकेशन को जो है ओपन करता हूँ। अब दोस्तों आप जैसे एप्लीकेशन ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने ऐसा कुछ यूजर इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको गेट स्टार्टेड पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ से आपको कुछ परमिशंस मांगेगा तो आपको उन परमिशंस को अलाउ कर देना है। तो आपको बैकग्राउंड पर क्लिक करना है, उन सभी परमिशंस को इस तरीके से अलाउ करके इनेबल परमिशन दे देना है यहाँ पर। तो यहाँ से आपको अपीयर ऑन टॉप की परमिशन दे देनी है। तो आपको इस एप्लीकेशन का नाम ढूंढ लेना है और इस एप्लीकेशन का नाम ढूंढने के बाद दोस्तों आपको इसे इनेबल कर देना है, इसकी परमिशन को। तो यहाँ से मैं इसे इस तरीके से इनेबल कर देता हूँ। उसके बाद आपको बैक चले आना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, डिफॉल्ट, अनस्प्लैश, गैलरी। तो आपको गैलरी वाले ऑप्शन पर टाइप कर देना है। अब गाइस आप जैसे गैलरी वाले ऑप्शन पर टाइप करेंगे तो यहाँ पर आपने जो भी fingerprint वॉलपेपर गूगल से डाउनलोड किया है उस वॉलपेपर को यहाँ पर आपको इस तरीके से सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर दोस्तों अगर आप इसे क्रॉप करना चाहें तो क्रॉप भी कर सकते हैं इस तरीके से, कुछ इस तरीके से, जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों।
लेकिन इस तरीके से आप क्रॉप कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर डन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आप जैसे ही डन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने fingerprint पर आपको एक बार इस तरीके से टच करना है और उसके बाद सेटअप पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको दोबारा से वहीं पर टच करना, फिर से सेट पर क्लिक कर देना है। अब कोई भी एक आपको मैनुअली पासवर्ड बना लेना है, कोई भी आप बना सकते हैं, दोबारा आपको वही पासवर्ड कंफर्म कर देना है और यहाँ से आपको बैक चले आना है। अब दोस्तों आपको अप्लाई पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आपकी डिस्प्ले पर fingerprint lock लग चुका है। अब दोस्तों मैं अपने फ़ोन को इस तरीके से लॉक करता हूँ और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे फ़ोन के डिस्प्ले पर fingerprint लग चुका है। अब जैसे ही दोस्तों मैं यहाँ पर टच करता हूँ तो हमारा fingerprint ओपन हो जा रहा है। मैं आपको दोस्तों एक बार फिर से दिखा देता हूँ, फ़ोन रख के अपना लॉक ओपन करता हूँ, क्योंकि वो आप कहेंगे कि मैं उंगली से अपनी पीछे खोल रहा हूँ। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर मैं जैसे टच करता हूँ तो कितनी फास्ट तरीके से हमारा फ़ोन का डिस्प्ले पर जो है fingerprint लग चुका है और कितनी ईजिली जो है वर्क कर रहा है। ये देखिए दोस्तों मैं जैसे टच करता हूँ तुरंत हमारे फ़ोन का लॉक खुल जाता है। तो दोस्तों काफ़ी कमाल की ट्रिक है, हर एक फ़ोन में वर्क करती है। अब आप लोग अच्छे से सीख गए होंगे कि कैसे डिस्प्ले पर fingerprint lock लगाना है। अब दोस्तों बात करें इस एप्लीकेशन की तो आपको अपना प्ले स्टोर ओपन करना है, प्ले स्टोर में सर्च कर लेना touch lock screen photo touch lock password. बस ये वो एप्लीकेशन है दोस्तों, छोटी सी आपको डाउनलोड कर लेनी छः सात एम बी की। उसके बाद आप बहुत ही आसानी से अपने डिस्प्ले पर fingerprint lock लगा पाएंगे।
तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप भी अपने फ़ोन के डिस्प्ले पर बहुत ही आसानी से fingerprint lock लगा सकते हैं और अपने दोस्तों को चौंका सकते हैं। दोस्तों यही था इस वीडियो में। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आगे भी ऐसी वीडियो के लिए चैनल सब्सक्राइब करके Bell icon जरूर प्रेस कीजिए, क्योंकि आपको हमारे चैनल पर ऐसे ही टिप्स एंड ट्रिक्स की नई नई वीडियो देखने के लिए मिलती रहेंगी। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। आपका दिन शुभ हो।